ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी kachha mango bite ice cream बनाने के लिए कि क्या करना है। तो हम बनाएंगे एक टॉफ़ियों से कच्चा मैंगो बाइट आइसक्रीम। तो चलिए देखते हैं कि ये आइसक्रीम हमने कैसे बनाई है, एकदम यम्मी टेस्टी, क्योंकि बच्चों को तो थोड़े से ही चीज़ों में खुश किया जा सकता है। तो चलिए इन टॉफ़ियों से हम बनाते हैं अपनी आइसक्रीम। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishrae में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं ट्रॉफ़ियों से जो कच्चा मैंगो बाइट आता है वो भी ले सकते हैं, पल्स टॉफ़ी आती है वो भी ले सकते हैं। तो हमने ले ली हैं पल्स टॉफ़ियाँ जिनसे हम बनाएंगे अपनी आइसक्रीम। पल्स टॉफ़ियाँ इसलिए हमने ली हैं क्योंकि इसमें अंदर मसाला भी होता है, तो हमें मसाला भी अच्छा लगेगा खाने में, इससे बहुत टेस्टी बहुत यम्मी आएगा। अलग से कोई भी मसाला ऐड नहीं करना पड़ेगा। तो ये देखिए गाइस, हमने ले लिया एक पतीला जिसमें हमने एक ग्लास डाल दिया है पानी, और ये हमने ले ली है नौ से दस टॉफ़ियाँ जिनको हमने निकाल लिया है रैपर से। तो इनको एक पॉलीथीन में हम डालेंगे इस तरह से और इनको हम तोड़ लेंगे, यानी इनकी हम पिटाई लगाएंगे और ये हल्के से ही, हल्के में ही क्रश हो जाएंगी, टूट जाएंगी। और ये देख सकते हैं इस तरह से सारी की सारी टॉफ़ियाँ टूट चुकी हैं। तो ये देखिए क्रश हमारा तैयार हो गया है टॉफ़ियों का। तो चलिए देखते हैं, बॉयल आ चुका है पानी में, और इस पानी में बॉयल आ चुका है तो फिर हम तीन से चार स्पून पानी में चीनी ऐड करेंगे, क्योंकि टॉफ़ियाँ भी हमारी मीठी हैं तो इसलिए ज़्यादा नहीं करेंगे। और इसकी हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है, हमको इसको सिर्फ चीनी पिघलानी है, बस चीनी पिघल जाए अच्छे से, बॉयल हो जाए, बस इतना ही करना है। और ये देखिए हमने अपना जो टॉफ़ी का चूरा बना के रखा था उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है, अच्छे से। तो ये देखिए गाइस हमारा अच्छे से घुल कर तैयार हो चुका है। और ये अब इसमें हमें क्या करना है, इसका कलर हमारा बहुत अच्छा, बहुत जैसा हमें चाहिए, बिल्कुल ग्रीन नहीं आया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर, तो जिसकी वजह से ये थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाएगा। ये देख सकते हैं आप, इसमें नहीं भी डालना चाहते हैं तो ग्रीन कलर तो ना भी ऐड करें तो कोई बात नहीं है, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लगती है। और इस टॉफ़ी, इस तरह से टॉफ़ियों से बनाने से ना इसमें कोई आपको मसाला वगैरह ऐड नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि टॉफ़ियों में मसाला होता है। तो देखिए हमारा वो बन गया है। तो ये देखिए इस तरह से हमने ले लिया है कॉफ़ी मग, कॉफ़ी मग ले लिया है जिसमें हम पेपर ग्लास उसमें भी हम जमाएंगे। और इस तरह से ले लिया है हमने आइसक्रीम मोल्ड, तो इसमें सब में हम फिल करेंगे।
अपना वही जो घोल रखा था वही हम फिल कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए जो हमने आइसक्रीम मोल्ड लिया है उसमें हम इस तरह से कैप लगा करके बंद कर देंगे। और जो हमारी जो पेपर मग हैं उनको हम सिल्वर फाइल पेपर से रैप करेंगे, जिससे कि हमारी स्टिक अगर आप नहीं भी रैप करते हैं ना तो भी ये आइसक्रीम जम जाएगी, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी। मगर अगर हम इस तरह से रैप नहीं करेंगे तो हम आइसक्रीम स्टिक इसमें नहीं लगा पाएंगे क्योंकि वो रुकेंगी नहीं। तो चलिए इस तरह से रैप कर देते हैं। ये देखिए रैप हो चुका है। तो उसमें नाइफ से थोड़ी सा करेंगे होल, जिसमें कि हम अपना आइसक्रीम स्टिक लगा सकें। तो ये देखिए हो गया है। तो गाइज़ आज हमारे पास आइसक्रीम स्टिक नहीं थी, हमें मिल नहीं पाई हैं। तो क्या करेंगे हम चाट खाने वाली जो स्पून्स आती हैं उनका यूज़ करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आप उनका यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से लगा करके स्टिक को इस तरह से हम रोक देंगे, क्योंकि हमने इसीलिए छोटी-छोटी बनाई हैं, क्योंकि आइसक्रीम स्टिक जो होती हैं वो थोड़ी सी लंबी होती हैं तो वो अच्छे से हो जाता है। मगर ये हमारी चाट खाने वाली जो स्पून है वो छोटी है थोड़ी सी, इसलिए हमने कॉफ़ी मग ले रखा है, पेपर मग। तो देखिए नेक्स्ट डे हो चुका है। मॉर्निंग में वो हमने आइसक्रीम जमाई थी, तो हमने रात में जमाई थी, अब हो चुका है मॉर्निंग। तो ये देख सकते हैं कितना टेस्टी, कितना यम्मी लग रहा है देखने में, एकदम से वाव, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी है। एक बार इस तरह से आइसक्रीम बना करके अपने बच्चों को दें तो वो रोज़ यही डिमांड करेंगे कि मम्मी हमें आइसक्रीम खानी है, और वो बाहर की आइसक्रीम खाने की बिल्कुल भी ज़िद नहीं करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम करेंगे रब, तो रब करके हम निकाल सकते हैं। मगर ये देखिए ये पेपर, पेपर कप है, तो क्या करेंगे हम इन पेपर कप को फाड़ भी देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इनको पेपर कप को हम देंगे फाड़। तो ये देखिए इस तरह से फाड़ देंगे तो ये ईजिली निकल आएंगी हमारी आइसक्रीम। पेपर, पेपर कप की यही एक खासियत है कि अगर वैसे नहीं निकल रहा है तो आप इस तरह से भी निकाल सकते हैं, मगर ये ऐसे भी निकल जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आराम से ऐसे भी निकल जाता है। तो देख सकते हैं कितना यम्मी, कितना टेस्टी लग रहा है खाने में। तो ये बच्चे ना kachcha Mango Bite के नाम से तो बहुत खुश होना है, जिन बच्चों को खट्टा मीठा पसंद है। तो ये देखिए हमारी आइसक्रीम मोल्ड की आइसक्रीम कितनी टेस्टी लग रही है देखने में। और इनके ऊपर जो ऊपर देखिए ऊपर पार्ट में थोड़ा ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, ये है हमारा आइसक्रीम का मसाला, जो कि बहुत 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 यम्मी लगने वाली है आइसक्रीम। सच में एक बार इस तरह से बना करके देखिए, आपके बच्चे ना डिमांड यही करेंगे हर रोज़, क्योंकि बच्चों को यही पसंद आएगी। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें, और कमेंट में प्लीज़ हमें बताएं कि आपको नेक्स्ट डे कौन सी रेसिपी देखनी है। तो प्लीज़ मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.